जय हिंद दोस्तों, नमस्कार, सुप्रभात, आदाब, आप सभी बच्चों का स्वागत है विनर्स के इस यूट्यूब चैनल पर, इस शानदार क्लास में mppsc की ऑफिशियल सीरीज में मैं गौरव यादव आप सभी बच्चों का पुनः स्वागत करता हूं। दोस्तों जल्दी से क्लास को ज्वाइन करें, क्लास शुरू हो चुकी है और इसे शेयर भी फटाफट कर दीजिए दोस्तों, और लाइक भी सभी बच्चे कर देंगे। Good morning, good morning, good morning Rohit, Pooja, Roshan, Vidya, सभी को, सभी को गुड मॉर्निंग। अपूर्व, हर हर महादेव दोस्तों। चलिए दोस्तों, तो क्लास को हम शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले जितने भी बच्चे अभी तक जुड़ चुके हैं जल्दी से क्लास को लाइक जरूर कर देंगे और इसको जितना हो सके शेयर करें बच्चों, ठीक है। क्लास शुरू हो चुकी है और आज का भी हमारा टॉपिक वही है, विविध जानकारी। और हमारा ये टेलीग्राम चैनल है TheWiNNERSInstitute ऑफिशियल, ठीक है, TheWiNNERSInstitute ऑफिशियल, ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, सभी बच्चे इसको डाउनलोड जरूर करेंगे। और ये हमारा व्हाट्सएप चैनल है दोस्तों, इसे भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, इससे भी हमसे जुड़ सकते हैं। और ये हमारी आज की क्लास का शेड्यूल है दोस्तों, क्लियर है? यस, ये हमारी 28 तारीख आज की क्लास का शेड्यूल है। Good morning all of you, सभी बच्चों का क्लास में स्वागत है। तो ये है हमारी क्लास का आज का पहला सवाल, तो शुरू करते हैं दोस्तों। चलिए लग जाइए क्लास में। किस शासक ने भानपुरा में तोपखाना का निर्माण कराया था? भानपुरा तोपखाने का निर्माण कराया था किस शासक ने, बताइएगा। यशवंत राव होलकर प्रथम, जीवाजी राव, रघुजी भोसले या फिर बाजी राव द्वितीय? चलिए बताएँगे दोस्तों। यस यस, बिल्कुल सही दोस्तों, इस प्रश्न का आंसर है ए, यशवंत राव होलकर प्रथम। दोस्तों ये होलकर वंश का महान शासक था, होलकर वंश का महान शासक इसको कहा जाता है। और इसने कई विजय हासिल इसने की थी, कई युद्ध भी इसने लड़े थे, और इन्हें इसलिए क्या कहा जाता है, मराठों का नेपोलियन, मराठा नेपोलियन इन्हें कहा गया है। इनका जो शासनकाल दिखाई देता है वो उन सत्रह सौ अंठानवे से, सत्रह सौ अंठानवे से लेकर 1811 तक का इनका शासनकाल दिखाई देता है। और इन्होंने ही मंदसौर के भानपुरा में, मंदसौर के भानपुरा में तोपखाने का निर्माण कराया था। मतलब इनका अंग्रेजों के साथ, सिंधियों के साथ कई बार टक्कर हुई थी। जो द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध हुआ था 1803 से 5 तक, उसमें अंग्रेजों के साथ कई बार इनकी भिड़ंत हुई थी। और इन्हें यह समझ में आ गया था कि अगर अंग्रेजों से पार पाना है, अंग्रेजों से भिड़ना है, तो हमें गोला बारूद की जरूरत पड़ेगी। इसलिए मंदसौर के भानपुरा में इन्होंने तोपखाने का निर्माण कराया था।
और साथ ही दोस्तों इन्होंने भानपुरा को अपनी राजधानी भी बनाया था, ये ध्यान रखेंगे। यशवंत राव होलकर प्रथम जो है उन्होंने भानपुरा को भी अपनी राजधानी बनाया था। इन्होंने अंग्रेजों के साथ राजपुर घाट की संधि की थी। राजपुर घाट की संधि इन्होंने ही की थी। कब? 1805 में। 1805 में अंग्रेजों से इन्होंने राजपुर घाट की संधि की थी। द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध के अंग्रेजों और होलकरों के बाद जब तीन चार बार के संघर्ष हुए थे और अंत में जब कोई परिणाम नहीं निकला था, तब अंग्रेजों ने खुद इनसे आगे होकर शांति संधि की अपील की थी। दोस्तों, ये भारत के एकमात्र शासक कहे जाते हैं जिनके साथ अंग्रेजों ने शांति संधि के लिए इनसे अप्रोच किया था। ठीक है, और यशवंत राव होलकर प्रथम। और इसी वंश की एक महान रानी रही हैं कौन? देवी अहिल्या। तो अहिल्या ने इंदौर से राजधानी महेश्वर को स्थानांतरित किया था। होलकर वंश के संस्थापक मल्हार राव होलकर रहे हैं, इन्होंने इंदौर को अपनी राजधानी बनाया था दोस्तों। तो यह ध्यान रखेंगे, तोपखाने का निर्माण जो है वो यशवंत राव होलकर प्रथम ने करवाया था। और ये उनसे जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट हैं। ये संधि भी इन्होंने ही की थी 1805 में अंग्रेजों के साथ की थी। क्लियर है? तुकोजीराव होलकर प्रथम जो रहे हैं, अहिल्याबाई होलकर की मृत्यु के बाद तुकोजीराव होलकर प्रथम गद्दी पर बैठे थे। उन्हीं के ये पुत्र थे यशवंत राव होलकर प्रथम, जिन्होंने अपने भाई काशी राव को <clears throat> कसरावद के युद्ध में पराजित किया था और फिर होलकर वंश के शासक बने थे। ठीक, नेक्स्ट, लखेरी का युद्ध कब हुआ था? लखेरी का युद्ध कब हुआ था? सत्रह सौ चौरानवे, सत्रह सौ चौरासी, सत्रह सौ छियासी या सत्रह सौ पंचानवे? बताइए। बिल्कुल सही बात, बहुत बढ़िया दोस्तों। इस प्रश्न का आंसर है सत्रह सौ चौरानवे। 1794 में लखेरी का युद्ध हुआ था। किस किस के बीच हुआ था? महादजी सिंधिया, महादजी शिंदे भी लिख सकते हैं, वर्सेस जिनके बारे में अभी मैंने आपको चर्चा की थी, तुकोजी राव होलकर प्रथम। तुकोजी राव होलकर प्रथम के बीच ये युद्ध हुआ था और इसमें महादजी सिंधिया विजयी हुए थे। महादजी सिंधिया विजयी हुए थे, लेकिन इस युद्ध से वो खुश नहीं थे। इस युद्ध को विजय दिवस मनाने की बजाय उन्होंने इसको शोक दिवस के रूप में मनाया था, क्योंकि उनको दुख था कि दोनों मराठे ही मराठे आपस में लड़ रहे हैं। और कहा जाता है कि तुकोजीराव होलकर ने एक बस बातों ही बातों में इन पर आक्रमण कर दिया था और महादजी सिंधिया की उस समय तूती बोला करती थी। बहुत ही महान शासक सिंधिया वंश के ये माने जाते रहे हैं, है ना। इन्हें क्या कहा जाता है? दिल्ली अधिपति कहा जाता है इन्हें, दिल्ली अधिपति।
इन्होंने दिल्ली के शासक शाह आलम को अपने संरक्षण में लेकर दिल्ली की गद्दी पर बिठाया था दोस्तों। ठीक है, सोचिए, मतलब उस समय मुगल शासक भी इनके एक तरीके से कृपा पर ही निर्भर हो गए थे, इतने महान शासक माने जाते हैं। और ये इनके जीवन का अंतिम युद्ध रहा है। महादजी सिंधिया का ये अंतिम युद्ध माना जाता है। तुकोजीराव होलकर उस समय शासक नहीं थे, बल्कि ये अहिल्याबाई के सेनापति थे उस समय। ये अहिल्याबाई के सेनापति थे और सेनापति के रूप में ही ये भिड़े थे उनसे। और बाद में ये अहिल्याबाई की मृत्यु के बाद फिर जो है होलकर वंश के शासक बने हैं। लेकिन जब लखेरी का युद्ध हुआ था तब ये शासक नहीं थे, ये होलकर वंश के सेनापति थे तुकोजीराव होलकर प्रथम। तो लखेरी का युद्ध जो है वो सत्रह सौ चौरानवे में हुआ था। क्लियर बच्चे? चलिए next question number third, Jai Vilas palace कहां पर है? अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड। केवल आप क्वेश्चन पर फोकस करेंगे सभी बच्चे, ठीक है। चलिए, जय विलास पैलेस कहां है? उज्जैन, इंदौर, ग्वालियर या फिर जबलपुर? बताइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्ड का आंसर। जय विलास पैलेस कहां पर है? ग्वालियर में है, बहुत ही फेमस है। भारत के जो बड़े राजमहल हैं उनमें से एक जय विलास पैलेस माना जाता है। ये कहां पर है दोस्तों? ये ग्वालियर में है। ये कहां पर है? ये ग्वालियर में बना हुआ है। और इसका जो निर्माण है, इसका निर्माण जयाजीराव सिंधिया ने कराया था। किसने? जयाजीराव सिंधिया ने इसका निर्माण कराया था, ठीक है। और ये इटालियन शैली में बना हुआ है। किस शैली में बना हुआ है? इटालियन शैली में ये जो महल है बना हुआ है। और माइकल फेलोज इसके वास्तुकार थे। माइकल फेलोज ये वास्तुकार थे इसके, इसका आर्किटेक्चर जो है इन्होंने ही तैयार किया था, माइकल फेलोज ने। दोस्तों ऐसा कहा जाता है कि इसका जो मुख्य आकर्षण है, हालांकि पूरा का पूरा महल ही देखने लायक है, इसका जो मुख्य आकर्षण है वो इसका दरबार हॉल। दरबार हॉल जिसकी सीलिंग जो है पूरी तरीके से स्वर्ण जनित है, बहुत बड़ा हॉल है, उसकी पूरी सीलिंग पर जो है वो जो है सोना लगाया गया है। वर्तमान में ये सिंधिया परिवार का निवास स्थान है।
वर्तमान में ये सिंधिया परिवार का निवास है दोस्तों। हालाँकि इसका आ, इसका एक भाग लगभग तीस लगभग डेढ़ सौ से ज्यादा कमरे हैं। तीस से पैंतीस कमरे जो है वो इनमें संग्रहालय बना दिया गया है, सरकार द्वारा उसको संरक्षित किया गया है, उसको अपने अधीन ले लिया गया है। तीस से पैंतीस कमरों में ही संग्रहालय बनाया गया है और कोई भी व्यक्ति वहाँ पे टिकट लेकर जाकर वो है उस संग्रहालय को देख सकता है। कहा जाता है कि इनकी जो डाइनिंग हॉल है उसमें भी चांदी की ट्रेन चलती है जिससे खाने सर्व होता है उसमें, ठीक है। हाँ, तो लग जय विलास पैलेस जो है वो कहाँ पर है? ग्वालियर में है। लगभग 1874-75 के आसपास जयाजीराव सिंधिया ने इसका निर्माण कराया था, ठीक है। और ये ध्यान रखना, ये भी ध्यान रखना, ये इटालियन शैली में बना हुआ है और इसके वास्तुकार कौन थे? माइकल फेलोज रहे हैं, ठीक है। हाँ, चलिए नेक्स्ट, दौरा सराय की संधि किनके मध्य हुई थी? दौरा सराय की संधि किनके मध्य हुई थी? ऑप्शन ए सिंधिया और निजाम के मध्य, मराठा और निजाम के मध्य, मुगलों और निजाम के मध्य, इनमें से कोई भी नहीं। चलिए जल्दी से बताएँगे दोस्तों, बताइए दोस्तों। दोस्तों इस प्रश्न का आंसर है मराठा पेशवा और निजामों के मध्य ये संधि हुई थी दोस्तों। दरअसल सत्रह सौ सैंतीस में, सत्रह सौ सैंतीस में भोपाल का युद्ध हुआ था। भोपाल का युद्ध हुआ था, किन किन के बीच हुआ था? ये मराठा पेशवा और निजामों के मध्य, ये निजाम के मध्य युद्ध हुआ था। और इसी युद्ध के बाद दौरा सराय की संधि हुई थी। दौरा सराय की संधि भोपाल के युद्ध के बाद ही हुई थी। और इस युद्ध में विजयी कौन रहे थे? मराठा विजयी हुए थे, है ना, मराठा इसमें विजयी हुए थे। पेशवा मुख्य रूप से कौन थे यहाँ पर? पेशवा की सेना युद्ध लड़ रही थी दोस्तों। और इस संधि के बाद, इस संधि के बाद निजामों ने क्या स्वीकार किया था? निजाम ने मालवा पर, मालवा पर मराठों का, मराठों का आधिपत्य स्वीकार किया था, स्वीकार कर लिया था। आपको ध्यान होगा कि औरंगजेब की मृत्यु के बाद मुगलों का पतन होना शुरू हो गया था और मराठा शक्ति जो है वो ताकतवर होती चली गई थी। और सबसे पहले दक्षिण से उन्होंने शुरुआत करते हुए मध्य प्रदेश के मालवा वाले क्षेत्र पर ही मराठों ने सबसे पहले कब्जा किया था। उन्होंने कई युद्ध लड़े थे मराठा सेना ने, जिसमें से हम एक देखते हैं, एक अमझेरा का युद्ध है, तिरला का युद्ध है, सारंगपुर का युद्ध है, साखरखेड़ा का युद्ध है। और उसी क्रम में भोपाल के जो नवाब थे उनसे भी उन्होंने, भोपाल के नवाब भी इस युद्ध में शामिल रहे हैं। निजाम और नवाब को पराजित किया था मराठों ने भोपाल के युद्ध में। और इसी युद्ध के बाद यह संधि हुई थी, दौरा सराय की संधि, जिसमें निजाम जो कि हैदराबाद के शासक रहे हैं, उन्होंने मराठों का मालवा पर आधिपत्य स्वीकार कर लिया था, ठीक है।
ठीक है, चलिए next, Madhya Pradesh cricket association का मुख्यालय कहां स्थित है? एमपी क्रिकेट एसोसिएशन बताइए, भोपाल, इंदौर, जबलपुर, ग्वालियर। ये तो सभी बच्चों से बन ही जाना है। वेरी गुड दोस्तों, इंदौर में है। कहां पर है मध्य प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन? ये इसकी स्थापना कब हुई थी, तो थोड़ा सा हम पहले ये देख लें। इसकी स्थापना हुई थी 1941 में। किसने किया था? आ, जो उस समय तत्कालीन शासक रहे हैं इंदौर के, यशवंत राव होलकर द्वितीय के समय इन्होंने गठन किया था और इसका नाम जो है उस समय यशवंत क्रिकेट क्लब के नाम से हुआ था। यशवंत क्रिकेट क्लब के नाम से इसका गठन किया गया था और यही यशवंत क्रिकेट क्लब जो है ये वर्तमान में एमपी क्रिकेट एसोसिएशन के नाम से जाना जाता है। जो यशवंत राव होलकर हैं ये क्रिकेट के बहुत शौकीन रहे हैं। यहीं पर इन्होंने इंदौर में होलकर स्टेडियम का भी निर्माण कराया था। होलकर स्टेडियम का निर्माण कराया था इन्होंने। इंदौर में हवाई अड्डे का निर्माण इन्होंने यहीं इंदौर में करवाया था। और एम वाई एच महाराजा यशवंत राव हॉस्पिटल जो कि इंदौर में बहुत बड़ा हॉस्पिटल है, ये भी इन्होंने बनवाया था। कहा जाता है कि ये उस समय एशिया का सबसे बड़ा चिकित्सालय हुआ करता था। सात मंजिली इमारत थी उस समय ये एम वाई एच है ना, महाराजा यशवंत राव होलकर स्टेडियम। साथ ही साथ इन्होंने यशवंत सागर तालाब का भी निर्माण कराया था इन्होंने इंदौर में ही। ये जितने भी लिखे हैं सब इंदौर में ही है। यशवंत सागर तालाब भी इन्होंने ही निर्माण कराया था, जिसको रामसर साइट घोषित किया गया है। क्लियर दोस्तों, ठीक है, ठीक दोस्तों, तो ये ध्यान रखेंगे, मध्य प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन ये इंदौर में है। मूल रूप से ये यशवंतराव होलकर द्वितीय द्वारा स्थापित किया गया यशवंत क्रिकेट क्लब ही है, जो अब वर्तमान में मध्य प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन कहलाता है। ठीक है, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, एक रानी ऐसी भी, ये एक पुस्तक है दोस्तों, एक रानी ऐसी भी, ये किन रानी के ऊपर लिखी गई है? अगला क्वेश्चन नंबर सिक्स है, राजमाता विजया राजे सिंधिया, अहिल्याबाई या रानी अवंतीबाई या रानी दुर्गावती। चलिए दोस्तों जल्दी से बताएंगे। दोस्तों बिल्कुल ये सिंधिया परिवार की जो राजमाता रही हैं विजया राजे जी सिंधिया, उनके ऊपर ये पुस्तक लिखी गई है। और ये पुस्तक के लेखक कौन है, रचयिता कौन है इस पुस्तक के? तो मृदुला सिन्हा, मृदुला सिन्हा, उन्होंने ये किताब लिखी हुई है, एक रानी ऐसी भी। राजमाता विजया राजे सिंधिया दोस्तों, इनका जो विवाह है, इनका विवाह हुआ था किनसे? तत्कालीन सिंधिया राजा जो रहे हैं जीवाजी राव सिंधिया, जीवाजी राव सिंधिया से इनका विवाह हुआ था, ठीक है। और मूल रूप से ये कहां की थी? ये मूलतः ये सागर से थी। और इनका जो मूल नाम था लेखा दिव्येश्वरी, लेखा दिव्येश्वरी, ये इनका मूल नाम था दोस्तों। और शादी के बाद, विवाह के बाद जो है ये राजमाता विजया राजे सिंधिया के रूप से प्रसिद्ध रही हैं। क्यों रही हैं दोस्तों? क्योंकि इनमें एक कुशल प्रशासक के सभी गुण मौजूद थे, धार्मिक प्रवृत्ति की भी रही हैं और स्वतंत्रता के बाद भारतीय राजनीति में भी जो है इनका महत्वपूर्ण नाम देखा जाता है। जनसंघ के समय से ये उनसे जुड़ी रही हैं दोस्तों। तो राजमाता विजया राजे सिंधिया ये इनके ऊपर लिखी गई पुस्तक है। और इनके ही पुत्र थे माधवराव सिंधिया जी, जो कि कांग्रेस के बड़े नेता रहे हैं। और कांग्रेस जो विजय माधवराव सिंधिया के ही पुत्र हैं ज्योतिरादित्य सिंधिया, जो वर्तमान में केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्रालय का प्रभार संभाल रहे हैं, ठीक है। तो एक रानी ऐसी भी ये पुस्तक जो है वो राजमाता विजया राजे सिंधिया के ऊपर लिखी गई है, मृदुला सिन्हा ने लिखी है। विदिशा में गरुड़ स्तंभ की स्थापना की थी, किसने की थी ये हमें बताना है। मिनांडर, हेलियोडोरस, यूक्रेटाइडस या फिर अपोलोटोडस? बताइए बच्चा लोग। दोस्तों यस, बिल्कुल सही है, हेलियोडोरस। हेलियोडोरस ये एक यूनानी राजदूत था, ये एक यूनानी राजदूत था। किसका राजदूत था ये? एंटियालकिडीज का। एंटियालकिडीज ये तक्षशिला का यूनानी शासक है, इनका ये यूनानी राजदूत था। ये किसके शासनकाल में आया था? शुंग शासक, शुंग शासक भागभद्र के विदिशा दरबार में ये आया था और यहां पर आकर, विदिशा में आकर उसने भागवत धर्म ग्रहण कर लिया था, भागवत धर्म ग्रहण कर लिया था। और इसी के बाद उसने गरुड़ स्तंभ की स्थापना की थी। गरुड़ स्तंभ को क्या कहा जाता है? एक नाम और मिलता है इसका, खाम बाबा, खाम बाबा इसको कहा जाता है। और इसमें स्वर्ग प्राप्ति के जो द्वार बताए गए उसके तीन मार्ग बताए गए हैं। इसमें लिखा हुआ है दम, त्याग और अप्रमदा, ये इसमें लिखा हुआ है। किसमें? इस धातु के गरुड़ स्तंभ में जो है लिखा हुआ है कि स्वर्ग प्राप्ति के लिए या मोक्ष प्राप्ति के लिए ये तीन साधन अपनाए जाने चाहिए, दम, त्याग और अप्रमदा। तो हेलियोडोरस ने इसका निर्माण कराया था। किसके समय कराया था? शुंग शासक भागभद्र, जो कि उस समय विदिशा के शासक रहे हैं, उन्हीं के शासनकाल में हेलियोडोरस आया था विदिशा। कहां से आया था? तक्षशिला के यूनानी शासक एंटियालकिडीज ने इसे भेजा था। राजा शुंग शासक उनका राजदूत था और ये भागभद्र के दरबार में आया था।
ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन, बुंदेला विद्रोह हुआ था, कब हुआ था यह हमें बताना है। बुंदेला विद्रोह भारतीय इतिहास में एक बहुत ही महत्वपूर्ण घटना मानी जाती है। 1842, 1840, 1848 या फिर 1845। बिल्कुल सही दोस्तों, 1842 में ये बुंदेला विद्रोह हुआ था। बुंदेला विद्रोह क्या था? ये ब्रिटिश सरकार की, ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध बुंदेला सरदारों, बुंदेला सरदारों का एक सशस्त्र विद्रोह था। सशस्त्र विद्रोह था जिसकी शुरुआत जो है वो अप्रैल 1842 में हुई थी। अप्रैल 1842 में यह प्रारंभ हुआ था, ठीक है। और इसका नेतृत्व किसने किया था? इसका नेतृत्व किया था राजा पारीछत ने। राजा पारीछत ने इसका नेतृत्व किया था, ठीक है। इनका सहयोग और किसने किया था? तो हृदय शाह लोधी, हीरापुर रियासत के शासक रहे हैं हृदय शाह लोधी, इन्होंने सहयोग किया था। जवाहर सिंह, जवाहर सिंह, मधुकर शाह नरहुत के ये सूबेदार शासक, मरहुत, नरहुत जो नरसिंहपुर में है वहां के ये जागीरदार रहे हैं। इन लोगों ने महत्वपूर्ण भूमिका इसमें निभाई थी। जब ब्रिटिश सरकार द्वारा पानीपत के तृतीय युद्ध में विजय हासिल करने के बाद मध्य प्रदेश में अपना साम्राज्य विस्तार करने की कोशिश की गई और यहां पर उन्होंने लगान वसूली की एक नई नीतियां लागू की थी, जिससे जो बुंदेला सरदार है एक तरीके से उनकी आर्थिक स्थिति पर जो है बहुत बुरा प्रभाव पड़ा था। दमनात्मक तरीके से जो है इनसे कर वसूली की जाती थी, इनकी संपत्तियां जब्त की जाने लगी थी, इनके ऊपर मुकदमे दायर किए जाने लगे थे, मनमाने करों के रेट निर्धारित किए जा रहे थे। इसी सब चीजों के चलते जो है ब्रिटिश सरकार की इस नीतियों के खिलाफ बुंदेला सरदारों द्वारा किया गया ये एक सशस्त्र विद्रोह है। इसकी रणनीति कब बनाई गई थी? बुंदेला विद्रोह की रणनीति जो है वो बुढ़वा मंगल, बुढ़वा मंगल जो सांस्कृतिक कार्यक्रम या जो मेला रहा है, ठीक है, 1835, 1835 और 1836 दो बार ये बुढ़वा मंगल मेला में इसके लिए रणनीति बनाई गई थी। बुढ़वा मंगल मेला कहां पर? बनारस में हुआ था दोस्तों, ठीक है। तो ये 1842 का बुंदेला विद्रोह जो है ये बुंदेला सरदारों द्वारा किया गया था, ठीक है। सभी लोग ध्यान दीजिएगा बच्चे, लिखते चलिएगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला, मध्य प्रदेश में अवंती किस जिले को कहा जाता है? किस जिले को कहा जाता है अवंती? उज्जैन, इंदौर, धार या फिर मांडू? ये ध्यान देंगे, 2004 के MPPSC के एग्जाम में यह प्रश्न पूछा गया है दोस्तों। बिल्कुल सही है दोस्तों, इस प्रश्न का आंसर है उज्जैन। वर्तमान में जो उज्जैन जो है ये मध्य प्रदेश की एक धार्मिक नगरी है, धार्मिक व ऐतिहासिक नगरी है ये। इसी का प्राचीन नाम अवंती मिलता है। दरअसल जो महेश्वर में जो है है वंश के शासक रहे हैं, है है शासक रहे हैं, उन्हीं में से एक है है शासक रहे हैं अवंती, है ना। अच्छा ध्यान रखना, है है शासक कहां शासन कर रहे थे? महेशमती में। महेशमती मतलब वर्तमान महेश्वर में शासन कर रहे थे। इसी वंश के एक शासक अवंती ने मालवा पर भी कब्जा किया था, मालवा पर शासन भी किया था, और इसी के नाम पर ही जो है उज्जैनी का नाम जो है वो अवंती पड़ा था। और दोस्तों उज्जैन में जो महाकाल मंदिर है वो है है वंश के ही एक शासक, उनका नाम नहीं मिलता है, उन्होंने उसका निर्माण कराया था। है है साम्रा है है वंश के ही शासक रहे हैं, ठीक है। तो अवंती जो है वो उज्जैन को कहा जाता है। और इंदौर की अगर हम बात करेंगे तो इसके कई प्राचीन नाम मिलते हैं। आ, इंदूर, इंदूर भी इसको कहा जाता था, इंद्रपुरी भी इसे कहा जाता था, इंद्रपुरी भी इसे कहा जाता था। और धार तो ये परमारों की राजधानी रही है, और धार के अंतर्गत ही मांडू भी आता है। और मांडू का मुगलों के समय जो नाम था वो क्या मिलता है? शादियाबाद। शादियाबाद मतलब आनंद की नगरी, ये धार जिले के अंतर्गत ही ये भी आता है, ठीक है। तो दोस्तों ये ध्यान रखना, अवंती जो है वो उज्जैन का ही प्राचीन नाम है। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश में भारत छोड़ो आंदोलन कहां से प्रारंभ हुआ था? भारत छोड़ो आंदोलन दोस्तों आप सभी को पता होगा, ये गांधी जी के नेतृत्व, एक तरीके से गांधी जी के आवाहन पर 1942 में ये आंदोलन चलाया गया था दोस्तों, अंग्रेजों भारत छोड़ो। मध्य प्रदेश में इसकी शुरुआत कहां से हुई थी? जबलपुर, भोपाल, विदिशा या फिर रायसेन? बिल्कुल सही दोस्तों, प्रश्न का आंसर है विदिशा में। कहां से? विदिशा से। मध्य प्रदेश में इस भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत विदिशा से हुई थी, जब यहां पर मराठी नवयुवकों ने नवयुवकों ने इस आंदोलन को शुरुआत किया था यहाँ पर, मराठी नवयुवकों ने दोस्तों, ठीक है। और भारत छोड़ो आंदोलन जो है ये एक तरीके से नेतृत्व विहीन आंदोलन कहा जाता है, क्योंकि इस आंदोलन के शुरू होने से पहले ही ऑपरेशन जीरो आर के तहत ब्रिटिश सरकार द्वारा तमाम कांग्रेसी नेताओं को या तो गिरफ्तार कर लिया गया था या उन्हें नजरबंद कर लिया गया था, इसलिए यह आंदोलन नेतृत्व विहीन माना जाता है। मध्य प्रदेश में इसकी शुरुआत जो है वो कहां से मानी जाती है? विदिशा जिले से मानी जाती है। क्लियर? नेक्स्ट, मध्य प्रदेश राज्य शासन ने भोपाल में राज्य के स्मार्ट शहरों के लिए भारत का पहला नियंत्रण केंद्र शुरू किया है। उस केंद्र का नाम बताइए, नाम क्या है? एकीकृत नियंत्रण एवं कमान केंद्र, एकीकृत स्मार्ट सिटी नियंत्रण बोर्ड, स्मार्ट सिटी नियंत्रण केंद्र या स्मार्ट सिटी नियंत्रण बोर्ड। चलिए बताइएगा बच्चा लोग। दोस्तों आईसीसीसी एकीकृत नियंत्रण एवं कमान केंद्र, ठीक है, भोपाल में इसकी स्थापना की गई थी। कब? 2018 में। 2018 में इसकी स्थापना की गई थी दोस्तों। ये जो है नियंत्रण केंद्र जो है ये मध्य प्रदेश के जो स्मार्ट शहर है, सात स्मार्ट शहर है, वहां पर नगरीय प्रशासन को नियंत्रित करने, देखरेख करने और जो नागरिक सेवाएं हैं स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के तहत जो नागरिक सुविधाएं उपलब्ध कराई जानी है उन सेवाओं की देखरेख और नियंत्रण का ये सेंटर जो है ये स्थापित किया गया था, जो कि राज्य सरकार को इन स्मार्ट सिटी के कार्यों की देखरेख और नियंत्रण में जो है आ, सार्थक बनाता है। ये नियंत्रण केंद्र जो है जिसका नाम है एकीकृत नियंत्रण एवं कमान केंद्र, जो कि भोपाल में है। ये स्मार्ट शहरों के लिए, किसके लिए? स्मार्ट शहरों के जो कार्य हैं, जो सुविधाएं हैं, जो प्रोजेक्ट है, उसकी निगरानी के लिए ये प्रोजेक्ट बनाया गया था। और ये अपने आप में भारत का पहला नियंत्रण केंद्र था। मध्य प्रदेश में ही पहला नियंत्रण केंद्र ये स्थापित किया गया था। नेक्स्ट, प्रथम हनी एफपीओ कृषि सहकारी समिति भारत के किस राज्य में स्थापित की गई थी, की गई है? प्रथम हनी एफपीओ कृषि सहकारी समिति, हनी, हनी मतलब शहद, है ना, शहद। गुजरात, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश या फिर महाराष्ट्र? बिल्कुल सही दोस्तों, ये तो सभी से बन ही जाना है, मध्य प्रदेश है। एक्चुअली प्रदेश में, प्रदेश में मधुमक्खी पालन को प्रोत्साहित करने के लिए, मधुमक्खी पालन व शहद उत्पादन को प्रोत्साहित करने के लिए 2016 से ये एफपीओ प्रारंभ किया गया था मीठी क्रांति के तहत। राष्ट्रीय मधुमक्खी एवं शहद अभियान जो चलाया गया था उसके तहत मध्य प्रदेश में 2016 से एक मीठी क्रांति के नाम पर, मीठी क्रांति के नाम पर जो है ये एफपीओ स्थापित किया गया था और इसका उद्देश्य है प्रदेश में मधुमक्खी पालन को प्रोत्साहित करना और शहद उत्पादन में वृद्धि करना, ये इसका उद्देश्य रहा है। तो प्रथम हनी एफपीओ कृषि सहकारी समिति, ये मध्य प्रदेश पहला राज्य रहा है, ठीक है। चलिए बताएँगे। हाँ, मुरैना में सबसे ज्यादा होता है, यह भी बात बिल्कुल सही है दोस्तों, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सितंबर 2020 में मध्य प्रदेश में डीआरडीओ प्रयोगशाला स्थापित करने का प्रस्ताव निम्न में से किस जिले में दिया गया था? है ना, डीआरडीओ की एक रिसर्च लैब स्थापित करने का प्रस्ताव दिया गया था किस जिले में? अलीराजपुर, दमोह, मुरैना या फिर खंडवा? अगेन मुरैना ही इसका आंसर है। मुरैना के कैलारस जौरा जो तहसील है, कैलारस जौरा, ठीक है, में ये DRDO defence research and development organisation का एक रिसर्च सेंटर यहां पर स्थापित करने का प्रस्ताव लाया गया था, लाया गया है दोस्तों। लगभग 2000 करोड़ रुपए इसकी जो है लागत होगी, इसकी लागत होगी और इसी को स्थापित करने का जो है ये प्रस्ताव मुरैना जिले के कैलारस जौरा में लाया गया था, डीआरडीओ। नेक्स्ट, निम्न में से कौन मध्य प्रदेश के झाड़ू अभियान के प्रणेता रहे हैं? मध्य प्रदेश में झाड़ू अभियान के प्रणेता रहे हैं, बताइए। बाल कवि बैरागी, विट्ठल भाई पटेल, रजनीश या फिर प्रकाश चंद्र सेठी? बताइए दोस्तों। विट्ठल भाई पटेल, विट्ठल भाई पटेल दोस्तों ये एक जाना पहचाना है ना, ये मध्य प्रदेश के एक प्रसिद्ध व्यक्तित्व रहे हैं, प्रसिद्ध व्यक्तित्व कहां से थे? सागर, सागर के ये थे और इन्होंने फिल्मों के लिए कहानियां भी लिखी हुई हैं दोस्तों, इन्होंने फिल्मों के लिए कहानियां भी लिखी हुई हैं और मध्य प्रदेश में यही जो है वो झाड़ू अभियान के प्रणेता माने जाते हैं श्री विट्ठल भाई पटेल, ठीक है। नेक्स्ट, वास्तुकला की प्रमुख पुस्तक समरांगण सूत्रधारा के लेखक हैं कौन? वास्तुकला पर लिखी गई ये किताब है समरांगण सूत्रधारा, किसने लिखी है? श्रीहर्ष, हेमचंद्र, वाक्पति मुंज या फिर राजा भोज?
बताइए दोस्तों, जल्दी से बताते चलेंगे। यस, बिल्कुल सही है, राजा भोज है ना, राजा भोज की ये किताब रही है। देखिए राजा भोज को लिए तो हम मोस्टली हम जो जानते हैं कि वो एक महान शासक रहे हैं, धार को राजधानी बनाया था, एक महान निर्माता भी रहे हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूँ, उच्च कोटि के, उच्च कोटि के साहित्यकार रहे हैं ये, स्वयं उच्च कोटि के साहित्यकार रहे हैं, विद्वानों के, कवियों के, साहित्यकारों के संरक्षक भी ये रहे हैं। ठीक है, इतिहासकारों के अनुसार इनके दरबार में 500 विद्वान रहा करते थे। इतिहास ये कहता है कि इनके दरबार में लगभग 500 विद्वान बैठा करते थे दोस्तों। और राजा भोज की ही ये किताब है। इसके अलावा और भी कई ग्रंथ इन्होंने लिखे हुए हैं, जैसे तत्व प्रकाश, सिद्धांत संग्रह, सिद्धांत संग्रह, सरस्वती कंठाभरण, ठीक है, संजीवनी, ऐसी कई किताबों जो है वो इन्होंने लिखी हुई है। लगभग तीस से ज्यादा ग्रंथ तो इन्होंने खुद ही लिखे हुए हैं, उनमें से अधिकांश जो, अच्छा, ये ग्रंथ केवल, ये ग्रंथ केवल वास्तुकला पर ही नहीं है, इन्होंने योग पर भी लिखा हुआ है, इन्होंने, इन्होंने ज्योतिष पर भी लिखा हुआ है, वास्तुकला पर भी लिखा हुआ है। ऐसे कई अलग-अलग मुद्दों पर, अलग-अलग विषयों पर इन्होंने ये ग्रंथ लिखे हैं। और इसलिए कहा जाता है कि जब राजा भोज की मृत्यु हुई थी तो इतिहासकार कहते हैं कि उनकी मृत्यु के साथ ही विद्वान और विद्वता का जो पालन पोषक रहा है उसका पूरा का पूरा एक युग ही समाप्त हो गया था। ये इनकी मृत्यु पर कहा गया है राजा भोज के बारे में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, असत्य कथन को छांटिए। नंबर ए, राजा भैया पूंछ वाले स्मृति संगीत समारोह ग्वालियर, अटल बिहारी लोक प्रशासन संस्थान Bhopal, national institute of design Gwalior या national institute of fashion technology Indore. तो दोस्तों इस प्रश्न का आंसर होगा डी। ये जो स्टेटमेंट है ये सही नहीं है, क्योंकि हमें असत्य कथन छांटना है तो ये वाला गलत है, क्योंकि national institute of fashion technology जो है वो इंदौर में ना होकर कहां पर है, ये ये भोपाल में है। बाकी के जो तीनों हैं ऑप्शन वो सही हैं। राजा भैया पूंछ वाले समारोह जो है वो ग्वालियर में है, लोक प्रशासन संस्थान भोपाल में है, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ डिजाइन ये ग्वालियर में है, लेकिन ये वाला जोड़ा जो है ये सही नहीं था। ठीक है, चलिए ठीक है, ठीक है भाई, ओके। चलिए पढ़ लीजिए क्वेश्चन। ये देखिए, निम्न में से किस जिले का जनसंपर्क कार्यालय पेपरलेस कार्य प्रारंभ करने वाला प्रदेश का पहला कार्यालय बन गया है? चलिए अच्छे से क्वेश्चन को देख लीजिएगा बच्चों। यस अपूर्व, जल्दी से देखिएगा। रीवा, बालाघाट, सिंगरौली या फिर सागर। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया दोस्तों। बालाघाट मध्य प्रदेश का पहला जिला बन गया है जहां के जनसंपर्क कार्यालय ने पूरे तरीके से अपना कार्य जो है वो पेपरलेस कर लिया। पेपरलेस मतलब काम काज में, काम काज में पेपर का उपयोग अब नहीं किया जाता, है ना, बिना पेपर के जो है वो सरकारी कामकाज यहां पर किया जाने लगा है, इसी को कहा जाता है पेपरलेस। तो बालाघाट जिले का जिला मुख्यालय का जो जनसंपर्क कार्यालय है वो पहला ऐसा, अ, कार्यालय बन गया है जो पूरे तरीके से पेपरलेस हो गया है। ठीक है, चलिए अगला पढ़ लीजिए, ये देखा है सामने क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18, बालाघाट प्रसिद्ध है किसके लिए प्रसिद्ध है जरा ये बताइएगा। मैग्नीज उत्पादन के लिए, धार्मिक स्थल के लिए, राजनैतिक गतिविधियों या फिर रेल कारखाने के लिए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया दोस्तों, मैग्नीज उत्पादन के लिए। ये मैग्नीज क्या है? एक खनिज है, खनिज है। और बालाघाट जिले की जो भरवेली खदान है वो पूरे भारत क्या पूरे एशिया में ये जो है वो एक खुले मुंह की सबसे बड़ी खदान मानी जाती है। भरवेली खान जो है ये एशिया की सबसे बड़ी, एशिया की सबसे बड़ी खान मानी जाती है खुले मुंह की, ठीक है। और ये जो है ये यहां पर जो धारवाड़ चट्टानों में ये पाया जाता है। कौन सा? धारवाड़ चट्टानों में ये मैग्नीज यहां पर पाया जाता है। ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखेंगे तो मैग्नीज उत्पादन के लिए जाना जाता है, लेकिन इसके अलावा एक चीज और, क्या? तांबा उत्पादन के लिए भी यहाँ की जो मलाज खंड खदान है वो जानी जाती है। तो दोनों ही मामलों में ये अग्रणी, अ, मध्य प्रदेश जो है वो अग्रणी राज्य है दोनों ही, तांबा और मैग्नीज के उत्पादन में। इसके अलावा और किसके लिए जाना जाता है जरा थोड़ा ये भी बता दीजिए। एक तो हो गया तांबा, एक हो गया आपका मैग्नीज, इसके अलावा चिन्नौर चावल, किसके लिए? चिन्नौर चावल, चिन्नौर चावल जिसको जीआई टैग दिया गया है, आप सभी को पता है जीआई टैग इसे दिया गया है। चावल उत्पादन में बालाघाट प्रथम नंबर पर है। इसके अलावा सर्वाधिक वन क्षेत्र है ना, सर्वाधिक वन क्षेत्र वाला जिला भी बालाघाट ही है दोस्तों। इसके अलावा और किस चीज के लिए बालाघाट जाना जाता है, मतलब तमाम सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। मुख्य रूप से तो ये यहां पर ये हो गया, तांबा है, खन, मैग्नीज है, चिन्नौर चावल है, सर्वाधिक वन क्षेत्र भी यहीं का माना जाता है। प्रदेश की जो पहली नहर है, प्रदेश की जो पहली नहर बैनगंगा नहर, वो भी कहां पर है? वो बालाघाट में ही है, जो कि 1923 में बनवाई गई थी, ठीक है। छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र से स्पर्श करने वाला मध्य प्रदेश का ये दक्षिणी जिला है बालाघाट दोस्तों, ठीक है। तो यहां पर प्रश्न के अकॉर्डिंग तो मैग्नीज है, लेकिन इनके मामले में भी ये जाना जाता है दोस्तों, ये ध्यान रखेंगे आप। क्लियर, बालाघाट। चलिए नेक्स्ट, बाघ का प्राचीन शहर कहां पर है बताइएगा। बाघ का प्राचीन शहर कहां पर है? ग्वालियर के पास है, इंदौर के पास है, भोपाल के पास है या फिर उज्जैन के पास है? बताइए बच्चा लोग जल्दी से। बाघ का प्राचीन शहर बिल्कुल सही है, इंदौर के पास। बाघ का प्राचीन शहर कहां पर? इंदौर के पास। ये धार जिले का एक कस्बा है, धार जिला का एक कस्बा है जो कि इंदौर के पास ही पड़ता है, लेकिन यह है इंदौर जिले में। यहां पर एक बाघ कस्बा है, बाघ जो है ये यहां की प्राचीन गुफाएं हैं, प्राचीन गुफाएं भी यहां पर है बाघ नाम से ही। साथ ही यहां पर बाघ प्रिंटर्स है ना, बाघ प्रिंटर्स भी यहां पर जो है वो फेमस है। ये जो गुफाएं हैं दोस्तों ये बौद्ध धर्म से संबंधित है, है ना। लगभग जो गुफाओं का निर्माण यहां पर उस समय कराया गया था, लगभग नौवीं या दसवीं सदी के आसपास की गुफाएं मानी जाती हैं। बाद में दोस्तों ऐसा कहा जाता है इनका निर्माण मूलतः तो चौथी पांचवी शताब्दी में ही माना जाता है, बौद्ध धर्म से संबंधित नहीं है, लेकिन कहा जाता है कि बाद में मानवों ने इन गुफाओं की तरफ ध्यान देना बंद कर दिया था, ऐसी कहावत है। जब ध्यान देना बंद कर दिया तो बाघों ने फिर इसको अपना जो है निवास बना लिया था, इसलिए शायद इसका नाम जो है वो पड़ा है क्या, बाघ की गुफाएं पड़ा है। ये इंदौर के पास है, प्रश्न के अकॉर्डिंग इंदौर के पास है, धार जिले में है ना, क्योंकि मध्य प्रदेश आप इंदौर जैसे ही क्रॉस करते पश्चिम की तरफ जाते धार जिला शुरू हो जाता है, वहीं पर जो है ये बाघ की गुफा, बाघ जो है कस्बा दिखाई देता है, ठीक। नेक्स्ट, उस प्रसिद्ध किले का नाम बताइए जिसे बादल महल के नाम से भी जाना जाता है। बादल महल के नाम से भी जिसे जाना जाता है उसका नाम बताइए दोस्तों, जल्दी से बताएंगे। राहतगढ़ किला, सनोधा किला, रहली किला या फिर कर्रापुर किला।
बहुत सही दोस्तों, राहतगढ़ किला। कौन सा है? राहतगढ़ किला सागर में। ये कहां पर है? ये सागर में है दोस्तों। और जो गोंडवाना शासक रहे हैं ना, गोंड शासक संग्राम शाह, संग्राम शाह, इन्होंने बावन गढ़ों को जीता था, बावन गढ़ों को जीता था। इनमें से ये एक था, बावन गढ़ों में से एक था ये। कौन सा? आपका राहतगढ़ किला जो है, जो गोंड शासक संग्राम शाह के बावन गढ़ों में से एक है, इसे ही बादल महल के नाम से भी जाना जाता है। ये सागर जिले में है, ठीक है। नेक्स्ट, पुरातत्व स्थल कायथा। अगला क्वेश्चन नंबर 21, कायथा किस नगर के समीप स्थित है? बताइएगा दोस्तों जल्दी से। उज्जैन, इंदौर, रीवा या फिर जबलपुर? बिल्कुल ये तो सभी ने बन जाना है दोस्तों, ये उज्जैन में है। उज्जैन में दोस्तों जो छोटी सिंधु नदी उस समय बहा करती थी, छोटी सिंधु नदी के तट पर जो कायथा है, ये एक ताम्र पाषाण कालीन बस्ती है। ताम्र पाषाण कालीन बस्ती है। ताम्र पाषाण काल के साक्ष्य यहां पर मिले हैं। इसकी जो खोज है, खोज 1964 में बी एस वाकणकर ने की थी। बी एस वाकणकर ने इसकी खोज की थी और यहां से तांबे के कंकड़, तांबे के कंकड़, छेनी, कुल्हाड़ी, ये साक्ष्य यहां से मिले हैं दोस्तों। और कायथा जो है ये वराह मिहिर की जन्मस्थली मानी जाती है। चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के जो नवरत्नों में शामिल रहे हैं कि जन्म स्थली ये कायथा मानी जाती, बहुत ही महत्वपूर्ण ये बस्ती रही है दोस्तों। ठीक है, कायथा उज्जैन में छोटी सिंधु नदी के तट पर है। सबसे महत्वपूर्ण ध्यान रखेंगे, ये ताम्र पाषाण कालीन बस्ती है जो कि मध्य प्रदेश में पाई गई है। बी एस वाकणकर ने इसकी खोज की थी। हाँ, इसके अलावा फिर और भी मध्य प्रदेश में ताम्र पाषाण काल के जो साक्ष्य हैं वो अधिकतर मालवा क्षेत्र में ही मिले हैं, इसलिए इसको मध्य प्रदेश में मालवा संस्कृति भी कहा जाता है। कायथा के अलावा डांगवाला है, आजाद नगर है, मूसाखेड़ी है, आ, और भी ऐसे बहुत सारे क्षेत्र हैं जो कि मालवा क्षेत्र में सबसे ज्यादा, नावदा टोली है जो कि पहला व्यवस्थित नगर माना जाता है इस काल का। ठीक है, तो इस प्रश्न का आंसर होगा उज्जैन। ठीक है, नेक्स्ट, मध्य प्रदेश के निम्न में से किस क्षेत्र में दुनिया का सबसे पुराना शैवाल जीवाश्म एल्गी, ठीक है, एल्गी शैवाल जीवाश्म हाल ही में खोजा गया है, जो कि दुनिया का सबसे पुराना शैवाल जीवाश्म है। बुंदेलखंड, चित्रकूट, सतपुड़ा या फिर मालवा? चलिए जल्दी से बताएंगे दोस्तों।
बिल्कुल सही दोस्तों, चित्रकूट में, है ना? चित्रकूट में जो कि कहां पर है? ये सतना जिले में है। सतना जिले में है, मंदाकिनी नदी के तट पर। मंदाकिनी नदी के तट पर ये एक धार्मिक नगरी है। क्या है? ये एक धार्मिक नगरी है चित्रकूट। यहां पर जो है वो स्वीडन के वैज्ञानिकों ने, स्वीडन के वैज्ञानिकों ने ने ये रेड एल्गी, है ना, लाल शैवाल के जीवाश्म खोजे हैं। कहा जाता है कि लगभग 1.6 अरब ईयर्स पहले के ये शैवाल है और इन्हें दुनिया में सबसे प्राचीनतम शैवालों का जीवाश्म उन्होंने माना है दोस्तों। तो इसका आंसर होगा कौन सा? चित्रकूट होगा। क्या होगा? चित्रकूट। यस, समझ में आ रहा है सभी बच्चों को? हाँ हाँ, रामायण काल से संबंधित रहा है चित्रकूट, ठीक है। चलिए, महाराजा छत्रसाल की समाधि कहां स्थित है? बताइए दोस्तों, महाराजा छत्रसाल की समाधि कहां स्थित है? महोबा, ओरछा, रायसेन या फिर धुबेला? बिल्कुल सही, धुबेला है ना, धुबेला छतरपुर। छतरपुर में दोस्तों ये धुबेला जो है महाराजा छत्रसाल की समाधि है दोस्तों। आ, राजा छत्रसाल इन्हें बुंदेलखंड का बुंदेलखंड का शिवाजी इन्हें कहा जाता है। इन्हें बुंदेला केसरी भी कहा जाता है, बुंदेला केसरी भी इन्हें कहा जाता है। इन्हें राजा की उपाधि किसने दी थी? औरंगजेब ने। मतलब एक तरीके से इन्हें स्वतंत्र शासक मान लिया था। क्यों? क्योंकि इन्होंने बचपन से ही स्वराज्य का सपना देखा था। शिवाजी से ये प्रेरित ले, प्रेरणा लेकर इन्होंने स्वराज्य का झंडा बुलंद किया था। मुगलों के खिलाफ इन्होंने विद्रोह किया था और उस समय मुगल शासक कौन था? औरंगजेब। औरंगजेब के खिलाफ इन्होंने विद्रोह किया था राजा छत्रसाल, है ना। लगभग 1731 में इनकी मृत्यु हो गई थी, ठीक है। जबकि इनका जो जन्म है वो सोलह सौ उनचास में इनका जन्म हुआ था और इनकी समाधि कहां पर है? ये धुबेला में है। और यहीं पर आपको छत्रसाल संग्रहालय भी दिखाई देता है। छत्रसाल संग्रहालय भी यहीं पर दिखाई देता है। पन्ना रियासत के संस्थापक ये माने जाते हैं। पन्ना रियासत की स्थापना इन्होंने की थी। राजा छत्रसाल चंपत राय के पुत्र रहे हैं, बचपन से ही अपने मामा के साथ रहे हैं और लगभग 15 से 16 साल की उम्र में ही इन्होंने स्वराज्य का झंडा बुलंद कर दिया था। शिवाजी से प्रेरित होकर बहुत ही महान शासक, सूरवीर योद्धा माने जाते हैं राजा छत्रसाल, ठीक है। इनकी जो है समाधि कहां पर है? धुबेला में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कप्तान फोर्सिथ को, कप्तान फोर्सिथ, ये कि एक ब्रिटिश अधिकारी रहे हैं, पहले आपको मैं बता दूँ, ब्रिटिश अधिकारी रहे हैं। कौन से स्थान की खोज एवं विकास करने का श्रेय दिया जाता है कप्तान फोर्सिथ को? मांडू या फिर पचमढ़ी या फिर ओरछा या फिर उपरोक्त में से कोई भी नहीं। चलिए जल्दी से मुझे बताएँगे दोस्तों, इसमें से क्या इस प्रश्न का आंसर होना चाहिए, जल्दी से मुझे बताएँगे। ठीक है, बिल्कुल सही है, पचमढ़ी। इस प्रश्न का आंसर क्या होगा? पचमढ़ी। पचमढ़ी कहां पर है दोस्तों? ये नर्मदापुरम जिले में है। कहां पर है? नर्मदापुरम जिले में सतपुड़ा की महादेव श्रेणी पर है, सतपुड़ा पर्वत की महादेव श्रेणी पर है। पचमढ़ी क्यों जाना जाता है? तो पचमढ़ी को सतपुड़ा की रानी, सतपुड़ा की रानी, प्रदेश का एकमात्र हिल स्टेशन है ना, पर्यटन स्थल है ये दोस्तों। ठीक है, प्रदेश की ग्रीष्मकालीन राजधानी, प्रदेश की ग्रीष्मकालीन राजधानी, प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी धूपगढ़ भी यहीं पर है, चौरागढ़ भी यहीं पर है। ठीक है, कई सारे जलप्रपात भी यहां पर आपको दिखाई देते, मतलब प्राकृतिक सौंदर्य से भरपूर ये पचमढ़ी जो है, इसकी खोज का जो श्रेय है वो कप्तान फोर्सिथ को दिया जाता है दोस्तों। क्लियर है? हाँ, चलिए नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन है, कौन सा दुर्ग रामायण से संबंधित है, है ना, रामायण काल से संबंधित दुर्ग कौन सा है? गोहद का दुर्ग, बांधवगढ़ का दुर्ग, मंदसौर का दुर्ग या फिर नरवर का दुर्ग? बताइए दोस्तों। दोस्तों इस प्रश्न का आंसर है बांधवगढ़ का दुर्ग। बांधवगढ़ का दुर्ग कहां पर है? ये उमरिया जिले में है। उमरिया जिले में जो बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान है, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान है, नेशनल पार्क है, यहां पर यह है। और इसकी दीवारों पर अगर देखेंगे तो भगवान विष्णु के बारह अवतारों की मूर्तियां यहां पर दिखाई देती हैं। और ऐसा कहा जाता है, ऐसी किंवदंती है कि श्री राम जब लंका पर विजय प्राप्त करने के बाद वापस लौट रहे थे, तब जब उन्होंने तब उसी समय ये बांधवगढ़ का किला बनवाया था, ऐसी किंवदंती है, ऐसा माना जाता है। तो इसी का संबंध जो है वो रामायण काल से है। चलिए नेक्स्ट है, Bhimbetka की गुफाएं और आश्रय क्या है, किस प्रकार का स्थल है? यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल है, आधुनिक वास्तुकला, धार्मिक या फिर यूनिसेफ विश्व धरोहर है? पचमढ़ी की खोज अठारह में हुई थी सपना। पचमढ़ी की खोज उन्होंने अठारह में की थी, 1862 में कैप्टन फोर्सिथ ने। 26वें का आंसर बताइएगा।
बिल्कुल सही है। ये क्या Bhimbetka की गुफाएँ? ये यूनेस्को का विश्व धरोहर स्थल है दोस्तों। ये कहां पर है? मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में है, रायसेन जिले में है। और ये गुफाएं किस पर हैं? ये विंध्याचल पर्वत का ही हिस्सा है। ठीक है, लगभग 500 गुफाओं का ये पूरा एक समूह है, 500 गुफाओं का ये समूह है। और इनकी खोज जैसे कि सभी को पता है बी एस बाकड़कर ने की थी। और यहां पर प्रागैतिहासिक कालीन शैल गुफाएं चित्र दिखाई देती हैं। ठीक है, और 2003 में इन्हें जो है वो विश्व धरोहर स्थल घोषित किया गया था। मध्य प्रदेश में वर्तमान में तीन स्थल ऐसे हैं जो विश्व धरोहर घोषित हैं यूनेस्को द्वारा। एक Bhimbetka है, एक आपका सांची है और दूसरा तीसरा आपका Khajuraho है दोस्तों। क्लियर है? तो ये है दोस्तों इस प्रश्न का आंसर। चलिए, अशरफी महल और नीलकंठ महल कहां स्थित है? पातालकोट, चंदेरी, मांडू या फिर Khajuraho? बिल्कुल सही दोस्तों, ये कहां पर है? मांडू, जो कि धार जिले में है, है ना। क्या कहा जाता है मांडू को? महलों की नगरी। बहुत सारे महल यहां पर दिखाई देता है, इसमें अशरफी महल भी है, है ना, और नीलकंठ भी है यहीं पर, जहाज महल भी दिखाई देता है, बाज बहादुर रानी रूपमती का महल भी यहीं पर दिखाई देता है। तो महलों की नगरी के नाम से इसको जाना जाता है। यहां पर इस प्रश्न का आंसर होगा मांडू दोस्तों। ठीक है, तो ये थी दोस्तों आज की हमारी क्लास। कल फिर आपसे मुलाकात करेंगे, तब तक अपना ध्यान रखेंगे। जय हिंद, जय भारत।